इस वीडियो में हम भारत की सात भूतिया जगह के बारे में बात करेंगे। पहला है राजस्थान का भानगढ़ का किला। राजस्थान के अलवर में स्थित भानगढ़ का किला दुनिया भर की सबसे डरावनी जगहों में से एक है। इस किले का निर्माण सत्रहवीं सदी में हुआ था। यहाँ कई तरह की भूतिया गतिविधियाँ सामने आ चुकी हैं। यहाँ तक कि शाम को सूरज डूबने के बाद किले में लोगों की एंट्री बैन है। दूसरा है पुणे का शनिवारवाड़ा। पुणे का शनिवारवाड़ा किला जाने माने बाजीराव पेशवा से जुड़ा है। यह काफ़ी पॉपुलर जगह है और लोग बड़ी संख्या में इसे देखने पहुँचते हैं। हालाँकि कुछ लोग हॉन्टेड भी मानते हैं और यहाँ सूरज डूबने के बाद ना जाने की सलाह दी जाती है। तीसरा है हैदराबाद का गोलकुंडा फोर्ट। गोलकुंडा फोर्ट का निर्माण तेरहवीं शताब्दी में हुआ था। स्थानीय लोगों का मानना है कि इस किले में रानी तारामती की आत्मा रहती है। इसे मरने के बाद पति के साथ किले में दफन कर दिया गया था। कहा जाता है कि यहाँ रात में रानी के चलने और डांस करने की आवाज़ आती है। चौथा है जैसलमेर का कुलधरा गांव। राजस्थान के जैसलमेर से 18 किलोमीटर की दूरी पर स्थित कुलधरा गांव में कभी 600 से ज़्यादा परिवार रहते थे, लेकिन पिछले 200 सालों से यह उजड़ा हुआ है। जानकारी के मुताबिक साल 1825 से इस गांव में कोई नहीं रहता। कहा जाता है कि यहाँ के निवासी रातों रात गांव को छोड़कर चले गए थे। पांचवा है मुंबई का मुकेश मिल्स। मुकेश मिल्स मुंबई के कोलबा में स्थित है। यह मुंबई के फेमस जगहों में से एक है। छठवां है दार्जिलिंग का डाउ हिल्स कार्सियांग। दार्जिलिंग का डाउ हिल्स कार्सियांग इलाका अपनी प्राकृतिक खूबसूरती के अलावा यह भुतहा अनुभव के लिए भी जाना जाता है। लकड़ी काटने वाले लोगों का कहना है कि जंगल में उन्होंने बिना सिर वाले एक लड़के को देखा है। सातवां है बृजराज भवन पैलेस राजस्थान। राजस्थान के कोटा का बृजराज भवन पैलेस लगभग 180 साल पुराना है और साल 1980 में हेरिटेज होटल बना दिया गया था। यहाँ के लोगों का कहना है कि होटल में एक ब्रिटिश मेजर बर्टन का भूत रहता है, जिसे अट्ठारह सौ सत्तावन में भारतीय सिपाहियों ने मार दिया था।